नमस्कार दोस्तों, इनकी एज लगभग साढ़े सैंतीस ईयर साल के आसपास की है। सरकारी जॉब है, हस्बैंड की भी सरकारी जॉब है, काफ़ी कुछ अच्छा हाथ है, पर वर्तमान समय दो चार साल के लिए खराब जाने वाला है और अभी जा भी रहा होगा इनके जीवन में। पर हर व्यक्ति के जीवन में उतार चढ़ाव आते, वैसे इनके जीवन में भी वर्तमान समय में अच्छा समय नहीं चल रहा, पर यह हमेशा के लिए ऐसा रहता है ऐसा नहीं है। कब से अच्छा समय शुरू होगा वो भी मैं बताऊंगा, और कब से बहुत ज़्यादा अच्छा समय शुरू होगा, कब और अच्छा होगा वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो लाइनें थोड़ी सी भी ऊपर हो तो व्यक्ति जो समय पर निर्णय लेता है, लेना चाहिए, वो नहीं ले पाता और उसके बाद पछतावा होता है, मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ये एक माइनस पॉइंट रहता है, इसका कोई इलाज नहीं और ये जीवन भर हमें तकलीफ देता है। इस पाम को देखें तो ये स्क्वायरिश पाम है, तो व्यक्ति को मेहनती बनाता है और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते। फर्स्ट फैलेंज अंगूठे का है बड़ा, पर पोर नहीं समझ में आ रहे, पर कहीं ना कहीं कार्य के प्रति जिद होती है। सेकेंड फैलेंज उतना मांसल नहीं है, तो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर होता है व्यक्ति का। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और थोड़े से फैलेंज बड़े हैं तो एनालिटिकल पर्सनालिटी भी होंगे थोड़े से। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। सूर्य की उंगली बड़ी, इसका मतलब होता है कहीं ना कहीं व्यक्ति हिम्मती स्वभाव का, जीवन कैसा भी समय चलता हो जीवन का आनंद लेने वाले जरूर होते हैं ये लोग। ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंच रही तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति कमज़ोर होता है। पर इनके हाथ में काफ़ी अच्छा मनी ट्रायंगल है, तो ये मनी मैनेजमेंट को छोड़कर बाकी की सारी चीज़ों में कमज़ोर होंगे। और कहीं ना कहीं ये उंगली टिल्ट हो रही है फर्स्ट फैलेंज इस उंगली का, तो पैसा कमाने की ललक भी अच्छी खासी पाई जाती है व्यक्ति में। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। ये बुध पर्वत थोड़ा सा यहाँ से दबा हुआ है, अगर ये और ज़्यादा उभार होता तो अति सुंदरता मिलती है, तो ये मध्यम सुंदरता दे रहा है क्योंकि बहुत सारी लाइन है, तो ये व्यक्ति को वाणी इनकी मीठी होती है शहद की तरह। और यहाँ पर जब उभार होता है तो व्यक्ति छोटा भी काम करे तो उसे लगता है कि मेरा नाम होना चाहिए, ये ललक इनमें पाई जाती है।
और ये उंगलियां बिजनेस माइंडेड व्यक्ति को बनाती है और दो चार भाषाओं के जानकार भी होती है लोग, बोलने ना आए तो समझ में तो जरूर आती है। यहाँ पर एक हल्की सी ह्यूमर, लूप ऑफ ह्यूमर बन रहा है। तो ऐसे लोग कहीं ना कहीं जो इनके मुंह से बोली निकलती है वो हास्य उत्पन्न करती है। इनके मित्र इनके बिना पिकनिक पर जाते नहीं, या परिवार के लोग इनके बिना पिकनिक पर जाते नहीं, क्योंकि ये लोग कहीं ना कहीं हास्य उत्पन्न करते हैं। यहाँ पर यस साइन है कि नहीं पता नहीं चलता है, पर सरकारी जॉब है तो यहाँ पर यस साइन होगी ज़रूर। पर ये इंक यहाँ पर नहीं लगी है, इसके लिए मैं बता नहीं पा रहा हूँ। हाँ, विदाउट इंक में देखने की कोशिश करेंगे। इनके हाथ में यहाँ पर छोटे-छोटे स्क्वायर भी है, उस पर भी मैं आऊँगा जब क्लोजअप में आ रहा हूँ तो। और एक बढ़िया सी फिश साइन इनके यहाँ पर बनी हुई है, वो दूसरे फोटो में हम देखने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, सन लाइन पर ही बनी हुई है, यहाँ से निकली और ये ऐसे जा रही है। ये व्यक्ति को काफ़ी समृद्ध बनाती है सन लाइन पर फिश साइन का होना। और ये आगे चलकर बड़े अधिकारी भी बनेंगे, उसके भी संकेत इनके हाथ में दिख रहे हैं। या पॉलिटिक्स में एमएलए बन सकते हैं, दो में से कोई ना कोई एक कार्य इनके जीवन में होगा, उसके भी संकेत मैं बता रहा हूं। एक यहां पर भी है साइन, एक यहां पर है, तीन, एक यहां पर भी है, चार, और कहीं दिख रही है कि हाँ, इसी साइन को मैं जो पहले ही बता चुका हूं, ये यहां से घूम रही है लाइन और ऐसे जा रही है, और ये सन लाइन पर ही है। तो इसकी इफेक्ट पैसे के मामले में काफ़ी अधिक होती है। एक छोटी सी यहाँ पर भी है, एक यहाँ पर भी है। तो इतनी सारी साइनें हैं। मैंने कंफर्म भी किया क्या ये काफ़ी समृद्ध है, तो इनका कहना था यस, यानी जवाब हाँ में था। हाँ, स्क्वायर साइनों की ओर जाते। ये देखिए बहुत छोटी छोटी लाइनों के द्वारा स्क्वायर बने हुए। तो इनका या इनके हस्बैंड का किसी न किसी का मल्टी सिटी का काम होता है और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह ये लोग रहते हैं। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में बल्ले बल्ले है। ये साइन का मतलब ये होता है। और ये ज़्यादातर बड़े अधिकारी जो होते हैं उनके हाथों में इस तरह का स्क्वायर साइन पाया ही जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा भी उभार हो तो व्यक्ति को सुबह उठने में आलस्य आता है, अच्छा नहीं लगता। इतना ज़्यादा उभार नहीं है पर आनंद नहीं आता। पर एक बार बेड से उतर गए उसके बाद एक्टिव रहते। ये लाइन जुपिटर की ओर जा रही है तो व्यक्ति को चार लाभ कराती है, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। जो भी कार्य करते बड़े स्तर का करते हैं, जॉब भी करेंगे तो बड़े स्तर का करेंगे। प्लस पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ, इनके जीवन में सारे लाभ है, ये मुझे जानकारी है, सारे लाभ है। यहाँ पर देखें तो बहुत सारी रेखा है, यानी बुढ़ापे में भी इनकम अच्छी खासी आएगी। जुपिटर माउंट थोड़ा सा टिल्ट है तो ये पारिवारिक समस्याएं देता है, मैं इनको उपाय दे भी चुका हूँ। हाँ, पर जुपिटर माउंट है बड़ा, तो ऐसे लोगों को खाना बनाने का, खिलाने का शौक रहता है और बहुत टेस्टी बनाते हैं। एक माइनस पॉइंट इनमें बहुत पाया जाता है, ये लोग किसी की सुनने की आदत नहीं होती है, सुनाने की आदत होती है। ये एक माइनस पॉइंट रहता। हाँ, इनसे बड़ा कोई जुपिटर माउंट वाला आ गया तो उसकी सुनेंगे, बाकी छोटे जुपिटर वालों को तो ये लोग साइड में रख देते, सुनते ही नहीं। और एक सबसे बड़ा एडवांटेज होता है, शादी ब्याह में गए या किसी फंक्शन में गए तो चार लोग उठकर जगह देते बैठने के लिए, ये इनका सबसे बड़ा एडवांटेज होता है।
यहाँ पर एक ट्रायंगल बना है, ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ कराता है। इनके जीवन में ये लाभ है ही, न भी हो तो भी आम लोगों से ज़्यादा ये लोग समृद्ध होते हैं। जहाँ यहाँ पर ट्रायंगल हो तो एक लाइन, दो लाइन, ये लाइनें व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है, प्लस सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुणधर्म व्यक्ति में रहते हैं। मंगल व्यवस्थित ही है, मैं खराब नहीं कहूँगा, तो शारीरिक ऊर्जा आम इंसान से अच्छी रहेगी। और इतनी लाइनें एक जायज़ है एक भारतीय समाज में महिला के हाथ में होना, क्योंकि काफ़ी जिम्मेदारियां लेकर चलती है, तो ये जायज़ है, मैं इसको गलत नहीं मानूंगा। बाहरी मंगल उससे भी ज़्यादा अच्छा है। ऐसे लोग जब किसी से मिलते तो एनर्जी के साथ मिलते, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत पर कोई साइन तो नहीं है, हाँ अगर ये साइन होगी तो भविष्य में इनके संतान 99% ये कवर ल, यानी है लग रही है। एक यहाँ पर ट्रायंगल है और एक यहाँ पर भी ट्रायंगल है, तो ऐसे लोगों के संतान विदेश में जाते हैं और वहाँ से पैसा अर्न करते हैं। अब ये तो सरकारी जॉब है, ये तो छोड़ के विदेश जाने वाले नहीं है, तो ऐसे लोगों के जजमेंट हम लगा सकते हैं कि इनके संतान विदेश में पढ़ने जाए और वहीं सेटल हो जाए और विदेश से धन प्राप्ति के योग बने, या व्यक्ति कवि होता है, दो में से कोई ना कोई एक कार, कार्य होता है। तो मुझे ये जानकारी नहीं है ये कवि है कि नहीं, पर ट्रायंगल तो जरूर है। ये विदेश से धन प्राप्ति का कंप्लीट साइन है। और चंद्र पर्वत बहुत ज़्यादा अच्छा है। ऐसे लोगों को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, विदेश घूमने का अवसर भी मिलता है, विदेश से संबंध आता ही है कैसे भी करके, चाहे घूमने जाओ, संतानों के द्वारा आओ, कैसे भी करके आए। और इस तरह की समृद्धि वाला व्यक्ति उसके लिए विदेश जाना कोई बहुत बड़ा सब्जेक्ट नहीं होता। बहुत अच्छे परचेसर होते हैं। अगर परिवार में किसकी शादी है और इनको साथ में लेकर गए तो ऐसे कपड़े खरीद कर लाएंगे कि चार लोग पूछेंगे ये कहाँ से लाए। ये शॉर्ट में मैं आप लोगों को एक उदाहरण के तौर में बताता हूँ। ये हर जगह परचेसिंग में पावर होते, पावरफुल होते। इवन सब्जी खरीदने जाएंगे, ये जो खरीद कर लाएंगे और इनका पड़ोसी लेकर आएगा, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा, उसी ठेले से लाएंगे तो भी।
इनके पास एक अलग ही तरह की सूझबूझ होती है प्रोडक्ट को समझने की। अच्छे बार्गेनर भी होते हैं पर कंजूस नहीं होते, यानी ये सस्ती चीज नहीं ढूंढते, महँगी चीज को कैसे बार्गेन करके अच्छी तरह से ले आना, ये इनकी खासियत होती है। कंजूस शुक्र पर्वत जिसका कमजोर होता है वो होता है। यहाँ पर अच्छा मनी ट्रायंगल भी है इनके हाथ में, तो बुढ़ापे तक इतनी संपत्ति तो जमा कर लेंगे कि बहुत रिलैक्स से खा पाएंगे। आपको एक कार्य देता हूं, मुझे ऐसा लगता है कि आपके हाथ में यहाँ पर स्टार है, यहाँ पर एक स्टार है, आप अपने लेवल पर देख लेना। अगर ये स्टार होगा तो अभी तक दो बार तो आपको अचानक धन लाभ हुआ होगा, बड़े बड़े पैमाने के धन लाभ होते, पचास पचास लाख, करोड़ करोड़, दो दो करोड़ के। अगर इस तरह का धन लाभ हुआ है तो मेहनत करना, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपके स्टार होगा। यहाँ पर अचानक वाला धन लाभ होता है, एक तरह की इंडियन मानसिकता में कहे तो लॉटरी। और पूरे जीवन में साठ साल की उम्र तक के लोग मुझे मिले जिनको छः छः सात सात बार अचानक वाला धन लाभ हुआ है। फिर शुक्र पर्वत देखे तो व्यवस्थित है, ना ज़्यादा उभार है ना ज़्यादा दबा हुआ है, तो ना लग्जरी के पीछे भागता है ना लग्जरी से दूर रहता है। अब इनकी हृदय रेखा को देखे तो ये fork बन रहा है। ये fork का मतलब है व्यक्ति अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाता है। और एक आध लाइन नीचे की तरफ भी जा रही है तो थोड़ा सा शुरुआती जीवन में गुस्से वाला स्वभाव भी रहता है। और ये जो हृदय रेखा है वो कहीं ना कहीं शनि पर्वत से स्टार्ट हो रही है। तो ऐसे लोगों को सुबह उठते ही पैसा कैसे कमाना उसकी तरफ ध्यान जाता है, कामुक भावना रहती है। और तीसरी वस्तु रहती है फिजिकल बनना, यानी कभी ना कभी ये लोग हाथ पैर उठाते हैं, ये वस्तुएं इनके जीवन में रहती है। और ये heart line डबल चल रही है। ऐसे लोग झंझटों भरा जीवन रहता है, सुबह से लेके रात तक बिजी रहते, पर्सनल लाइफ इतनी उत्तम जी नहीं पाते। तो ये बुढ़ापे तक अप टू जीवन के अंत तक इसी तरह का जीवन जिएंगे, झंझटों भरा हुआ, आपाधापी कोई ना कोई लगी रहती है। और ये लाइन है फ्लड लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब माइंड लाइन को देखे तो ये माइंड लाइन में गैप है, ऐसे लोग जिद्दी होते हैं।
किसी के कंट्रोल में काम करना पसंद नहीं आता। सेकंड चीज़, परिवार को ज़रूरत पड़ी तो सबसे पहले ये लोग खड़े रहते हैं, ये भी इनकी खासियत रहती है। और जैसे काम पूरा हुआ वहाँ से निकल जाएंगे। अब ये माइंड लाइन को देखें तो यहाँ पर उतार चढ़ाव भरपूर है। ये जब इस तरह की स्थितियाँ रहती है तो कहीं ना कहीं प्रेशर बना रहता है, अनवांटेड प्रेशर। ये 29 या 30 के आसपास से लेकर ज़्यादातर 50-52 तक रहेगा, प्रेशर बना ही रहता अनवांटेड। ठीक है, बीच में कहीं 2-3 साल की रिलैक्स मिलेगी, पर कहीं ना कहीं प्रेशर रहेगा ही। इस तरह की आपकी माइंड लाइन है। और उसके बाद ये सीधी चलकर आगे तक जा रही। कहीं पर ब्रेक तो नहीं दिख रहा मुझे माइंड लाइन में, अगर ब्रेक होगा तो यहाँ पर हो सकता है, पर 99% तो ब्रेक नहीं है, ये नॉन स्टॉप ही चल रही है ऐसा लग रहा है। ये पैरेलल लाइनें हैं, ये अनवांटेड प्रेशर देती है, बिना झंझट बिना कुछ किए भी प्रेशर रहता है जीवन में। इनके जीवन में देखे तो इस लाइन ने शादी कराई एज ऑफ 26 में। उसके बाद देखे तो एक राहु रेखा आई इनके जीवन में 28 में, और इसके आसपास ही 29 या 30 के आसपास बहुत बड़ा ऑफशूट था, तो कोई ना कोई बेनिफिट भी मिली होगी इनको। उसके बाद एक राहु रेखा आ रही है 35 में, और साथ में इसी पीरियड में यात्रा भी हुई होगी इनकी। उसके बाद 37, 38 में एक राहु रेखा है, और उसके 1-2 साल के बाद एक ऑफशूट है, तो कोई ना कोई बेनिफिट भी इनको प्राप्त होगी। उसके बाद इनके जीवन में 42 में एक छोटी सी राहु रेखा है, 43 में एक ऑफशूट भी है और नियर एंड डियरर की डेथ भी है 43 या 44 के आसपास। उसके बाद 46 में एक राहु रेखा है, एक 48 में राहु रेखा है, और 50 के आसपास एक बहुत बड़ा ऑफशूट है, यानी प्रोग्रेस लाइन, ये कोई ना कोई बेनिफिट दिलाती है। फिर 55 के आसपास राहु रेखा है और 57 में एक छोटी सी राहु रेखा है। राहु रेखा छोटी छोटी ही है और यहाँ पर भी 2-3 ऑफशूट है, यानी अप टू ऑफशूट इनके जीवन में 60 तक है, 59-60 तक प्रोग्रेस लाइन है। और उसके बाद ना राहु रेखा है, ये छोटी छोटी, इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता।
अगर इसकी भी एज निकालनी हो तो 57 और 9, 57 और 8, लगभग पैंसठ, पैंसठ और 3, 68, बस इतनी राहु रेखा है और ये जीवन रेखा यहाँ तक चल रही है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि व्यक्ति यहाँ पर चला जाता है। अगर यहाँ से कोई लाइन जॉइंट होती है और न भी हो तो कोई खास फर्क नहीं पड़ता, फिर ये जीवन रेखा बन जाती है। यानी जीवन रेखा से जीवन और मौत का कोई लेना देना नहीं है। हाँ, आपकी दिशा बताती है किस तरह से चलती है, उसके ऊपर उसका सब कुछ है, वो केवल मौत ईश्वर के हाथ में है। अब इनकी धन रेखा को देखें तो यहाँ पर कट लगा, ये कोई ना कोई पारिवारिक खर्चा आया होगा। ये एज ऑफ 28 के आसपास इनको आया होगा। एक कट मुझे एज 33 में दिख रहा है, एक छोटा सा कट वर्तमान में भी दिख रहा है। अब ये जो लाइनें हैं ये एक्स्ट्रा इनकम की लाइनें होती है सरकारी लोगों के हाथ में, जो एक्स्ट्रा सेवा देकर जो पैसा कमाते ऊपर वाला। 41 में भी एक कट है इस एक्स्ट्रा वाले लाइन में, और ये लाइन यहाँ से काफ़ी सुंदर बन रही है, ये एज ऑफ 44 के बाद ऊपर की इनकम वाली। अभी वर्तमान में देखिए इनकी धन रेखा डिस्टर्ब है, तो अभी तो काफ़ी एक्सपेंसिव लाइफ रहेगी, लोगों का सहयोग न मिलना, लोग कहीं ना कहीं हमारे पीछे पड़ना, इस तरह की स्थितियां पैदा होती है। फिर उसके बाद एक दो साल और थोड़ी सी रहेगी, यानी इसकी आधी फर्क पड़ेगा। और यहाँ पर हो सकता है कोई डिपार्टमेंट चेंज हो आपका अभी वर्तमान समय में ही 38 के आसपास। उसके बाद एक और डिपार्टमेंट चेंज होगा आपका, ये एज होगी लगभग 40 के आसपास। फिर एक डिपार्टमेंट और चेंज होगा 43 के आसपास या 44 के आसपास। और यहाँ पर ये जो साइन बनी हुई है ये अगर रियलिटी में रही तो यहाँ पर या तो एमएलए आप बन सकते हो या अधिकारी पद मिलेगा आपको इस पीरियड में, बड़ा पद मिलेगा सरकारी। और यहाँ पर भी एक डिपार्टमेंट चेंज होता हुआ दिखेगा आपको। तो दो तीन बार डिपार्टमेंट चेंज आपके जीवन में दिख रहे हैं। अब मुझे पता नहीं आपका पोर्टफोलियो कैसा है, पर मुझे जो लाइन दिख रही है वो हिसाब से बता रहा हूँ। और ये 99.99% ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है। इस लाइन पर कराएगी ये 48 के आसपास इन्वेस्टमेंट, इस जगह पर कराएगी 43 के आसपास, यहाँ पर ये लाइन अगर आगे चलती होगी तो थर्टी नाइन में भी इन्वेस्टमेंट होगा आपका। और ये इन्वेस्टमेंट के थ्रू जो पैसा आता है उसकी लाइन है, तो अप टू बुढ़ापे तक भरपूर लाइन है। अब इनकी जो स्थिति है धन रेखा की उसे भी देखते हैं। ये देखिए यहाँ तक लाइन मुझे लगता है काफ़ी उत्तम तरीके से चली। हाँ, बीच बीच में एक आध कोई कट आए वो समझ में आते हैं, पर यहाँ आकर देखिए ये पूरी फैल गई, ये फैली हुई है अप टू यहाँ तक। अब ये दूसरे फोटो में और अच्छी तरह से आया हुआ है, यानी ये पार्ट दो पार्ट में फोटो आया है। ये देखिए यहाँ तक ये लाइन सुंदर नहीं है, अप टू फोर्टी तक, फोर्टी या फोर्टी वन तक ये सुंदर स्थिति नहीं है आपके जीवन में। तो पैसे का अधिक खर्च, इनकम से ज़्यादा खर्च, और कहीं ना कहीं लोगों का आपके प्रति सहयोग ना मिलना, ये सारी चीज़ें दिखाता है। तो ये पीरियड में हो सके उतना अपने आप को संभाल कर रखिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ख़राब है। उसके बाद फिफ्टी परसेंट फ़र्क पड़ेगा आपको फोर्टी के बाद, फोर्टी या फोर्टी वन के बाद। और ये जो लाइन चालू होगी यहाँ से बहुत उन्नति चालू होगी। ये एज फोर्टी फोर या फोर्टी फाइव के आसपास से अति उन्नति चालू होगी, जो यहाँ पर भी नहीं थी, वो ये लाइनें देगी। पर चालीस तक तो, चालीस या फोर्टी वन तक तो आपका हार्ड टाइम है, फिर आधा हार्ड टाइम दो तीन साल, और फिर उत्तम समय आपका शुरू होगा अप टू फिर एंड तक। और ये भी इन्वेस्टमेंट की लाइन है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।